दोस्तों, यूनिवर्सिटी व कॉलेज छात्रों की परीक्षा को लेकर आज आया एक और बड़ा अपडेट। सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताएँगे, शुरू से लेकर लास्ट तक आप वीडियो को देखते रहिएगा। कौन सी यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है, क्या अपडेट है, ए टू जेड जानकारी मिलेगी। चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल success2u पर। जो चैनल पर पहली बार आए वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक प्रोवाइड करें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से जैसे भी किसी भी यूनिवर्सिटी से कोई भी अपडेट आती है हम आप तक प्रोवाइड करते रहते हैं, तो वो आपको जानना जरूरी है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अपडेट की ओर। सभी छात्र ध्यान से वीडियो को पूरा देखेंगे तभी सारी अपडेट समझ में आएंगे, वो चाहे जिस भी यूनिवर्सिटी के छात्र हों, कुछ ना कुछ जानकारी जरूर मिलेगी इस वीडियो से, ठीक है। ये लेटेस्ट अपडेट है, जो ही मैं आपको बताता हूँ वो लेटेस्ट अपडेट ही होती है, ठीक है। ये सबसे बड़ी अपडेट है आज की है, ध्यान से समझिएगा। सीसीएसयू में नई शिक्षा नीति के पाठ्यक्रमों में नए पैटर्न से होगी परीक्षा, ऐसा होगा पैटर्न। लगभग लगभग सभी यूनिवर्सिटी के लिए इंपॉर्टेंट है, आप मत सोचिएगा कि सिर्फ सीसीएसयू के लिए है, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ नियम कानून जो हैं वो सीसीयू से रिलेटेड अन्य यूनिवर्सिटी में भी इंप्लीमेंट हो जाते हैं। यानी कि अन्य, जैसे कि कुछ यूनिवर्सिटी में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ रहे हैं तो कुछ यूनिवर्सिटी भी जाती है हमारे में भी ऑब्जेक्टिव हो जाए, कुछ आती सब्जेक्टिव, तो कुछ ना कुछ सिमिलरिटी हो जाती है, तो इसलिए आप लोग वीडियो को ध्यान से समझेंगे। चलिए पढ़ते हैं डिटेल में क्या लिखा है। ये आज का अपडेट है। सीसीएसयू यानी कि चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय समृद्ध जितने भी कॉलेज हैं, ठीक है, उनमें पढ़ने वाले छात्र जरूर देखेंगे। लिखा है कि चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय और समृद्ध कॉलेजों में नई शिक्षा नीति के तहत, आप सभी को नए मालूम ही है, नई शिक्षा नीति लागू हो गई है पहले कई सालों पहले ही। और लिखा है कि नई शिक्षा नीति के तहत स्नातक पाठ्यक्रम B A B S C B com प्रथम सेमेस्टर संचालित है, ठीक है, यानी कि स्नातक में B A B S C B com प्रथम सेमेस्टर संचालित है। इसके परीक्षा पैटर्न को लेकर दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है। सीसीयू ने स्नातक प्रथम सेमेस्टर के, ठीक है, ऑर्डिनेंस को जारी कर, ठीक है, ऑर्डिनेंस को जारी किया। तो इसके बारे में आपको बता दूं, जिन भी छात्रों का एग्जाम होने वाला इस बार, यानी कि 21 और 22 के सेशन में, हालांकि पहले एग्जाम होने ही वाले थे लेकिन स्थगित कर दिए गए थे कोविड की वजह से, लेकिन अब वो परीक्षाएं जल्द ही कर, कराई जाएंगी, उसी के हिसाब से ये नया पैटर्न लागू किया गया है, ठीक है। और पढ़ेंगे इसमें क्या लिखा, मेन मेन पॉइंट लिखा है कि चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय और समृद्ध कॉलेजों में नई शिक्षा नीति के तहत स्नातक पाठ्यक्रम B A B S C B com प्रथम सेमेस्टर संचालित है। इसकी परीक्षा पैटर्न को लेकर दिशा निर्देश जारी किया गया है। छात्रों में, ठीक है, छात्रों को इसमें मेजर, माइनर और करिकुलर और स्किल आधारित पाठ्यक्रमों की परीक्षा देनी होगी। ध्यान दीजिएगा, इसमें छात्रों को मेजर, माइनर और कैलकुलर, ठीक है, और स्किल आधारित पाठ्यक्रमों की परीक्षा देनी होगी, ध्यान से समझेंगे, ठीक है। और लिखा है इसमें मेन पॉइंट हम आपको पढ़ाते हैं, ऐसा होगा पैटर्न, ठीक है, ऐसा होगा पैटर्न को करिकुलर कोर्स लिखा है। स्नातक तीन वर्षीय यानी छः सेमेस्टर में हर सेमेस्टर में एक को करिकुलर कोर्स है। ध्यान दीजिएगा, जो स्नातक के तीन वर्ष का होता था उसमें इस बार आप सभी को मालूम है कि एक वर्ष में दो एग्जाम होने वाले हैं, ठीक है, प्रथम सेमेस्टर उसके बाद सेकेंड होगा।
तो कुल मिला के छः पे छः सेमेस्टर होंगे। और इसमें लिखा है कि हर सेमेस्टर में एक को करिकुलर कोर्स, एक, एक करिकुलर कोर्स है या क्वालिफाई कोर्स होगा, ध्यान दीजिएगा, या क्वालिफाई कोर्स होगा, इसमें ग्रेड मिलेगा, यानी कि इसको क्वालिफाई करना होगा और इसमें आप लोगों को ग्रेड नंबर के बजाय ग्रेड मिलेंगे, लेकिन अंक नहीं जुड़ेगा, यानी कि अंक नहीं प्रोवाइड किए जाएंगे। और लिखा है कि एक तरह से या नॉन क्रेडिट कोर्स है, इसमें आंतरिक मूल्यांकन के 25 अंक होंगे, यानी कि आंतरिक मूल्यांकन के आप लोगों को 25 नंबर दिए जाएंगे, ठीक है। और सेमेस्टर एग्जाम में दो घंटे का जो पेपर होगा उसमें जो क्वेश्चन आएंगे वो बहुविकल्पीय होंगे। सेमेस्टर एग्जाम जो कि दो घंटे का होने वाला, उसमें जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे बहुविकल्पीय आधारित होंगे। सौ प्रश्न आएंगे जो पचहत्तर अंक का होगा, यानी कि सौ क्वेश्चन रहेंगे और जो पूर्णांक होने वाला है वो पचहत्तर अंक का होगा और जो पच्चीस नंबर है वो आपको आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर दिए जाएंगे, जो कि कॉलेज से, ठीक है, कॉलेज से लिए जाएंगे, ठीक है, कॉलेज के वहाँ के अकॉर्डिंग मैनेज किए जाएंगे कि आपकी क्या परफॉर्मेंस थी और भी आप लोगों के जो प्रैक्टिकल वैक्टिकल और भी जो सिस्टम है वो आपको कॉलेज के माध्यम से 25 मिलेंगे और 75 अंक का आप लोगों का एग्जाम का पैटर्न जो है क्वेश्चन पेपर होगा। और लिखा है कि इसमें नेगेटिव मार्केटिंग नहीं होगी, यानी कि नेगेटिव नहीं होगा। और हर प्रश्न जीरो पॉइंट सेवन फाइव यानी कि पचहत्तर अंक जीरो पॉइंट सेवन फाइव अंक के होंगे। इस कोर्स में चालीस अंक पाने वाले क्वालिफाई होंगे, यानी कि कुल मिला के इसमें पौने पौना अंक यानी कि आधा अंक आप लोग कह सकते हैं, एक अंक में पच, ठीक है, आप लोग इस हिसाब से समझ सकते हैं कि पचहत्तर यानी कि जीरो पॉइंट अगर यहीं पर अगर कहीं एक लिखा होता तो आप लोग कहते हैं कि एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, लेकिन एक जो प्रश्न होगा वो पचहत्तर जीरो पॉइंट पचहत्तर अंक का होगा, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। इस कोर्स में 40 अंक पाने वाले क्वालिफाई, यानी कि 40 अंक आप लोगों को पाने ही पाने हैं, तभी आप लोगों को क्वालिफाई किया जाएगा, यानी कि पास किया जाएगा, ठीक है। तो ये ध्यान में ज़रूर रखिएगा। और लिखा है कि माइनर कोर्स में क्या होगा, लिखा है कि माइनर कोर्स, कोर्स इलेक्टिव होगा, ठीक है, इलेक्टिव होगा जो चार क्रेडिट का है। इसमें मेजर सब्जेक्ट से अलग विषय छात्र लिए हैं, इसमें मेजर सब्जेक्ट से अलग विषय छात्र लिए हैं, इसमें भी 25 अंक आंतरिक परीक्षा से लिए जाएंगे और 75 अंक की परीक्षा होगी। माइनर कोर्स के प्रश्न पत्र आसान होंगे, इसमें विस्तृत, उत्तरीय और बहुविकल्पीय आधारित प्रश्न होंगे, ओके। तो कुल मिला के माइनर कोर्स जो इसमें होगा उसमें आप लोगों को बताया जा रहा है चार क्रेडिट का, इसमें मेजर सब्जेक्ट से अलग विषय छात्र लिए हैं, इसमें 25 अंक भी आंतरिक इसमें भी दिए जाएंगे और इसमें भी 75 अंक का आप लोगों का क्वेश्चन पेपर होगा। और माइनर कोर्स के जो प्रश्न हैं आसान होंगे, इसमें विस्तृत उत्तरीय और बहुविकल्पीय दो टाइप के क्वेश्चन होंगे। हालांकि और भी कुछ इसमें क्वेश्चन ऐड हो सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप यूनिवर्सिटी या अपने जहां से एडमिशन लें उनसे संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि जो अपडेट आ रही है न्यूज़ के माध्यम से वही हम आप तक प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो ये रहा कुछ बड़ा अपडेट जो कि सी सी एस यू की तरफ से जारी किया गया है, जो आप सभी की जो परीक्षाएं जब भी होंगी, ठीक है, B A B S C B com first semester की, वो इसी के हिसाब से होने वाली हैं, ठीक है। नई शिक्षा नीति के आधार पर तो हुई होंगी, उसमें जो आप सभी को जो पहला होगा यानी कि करिकुलर कोर्स उसमें उसमें आप लोगों को जो क्वेश्चन आएगा वो आएंगे बहुविकल्पीय, ठीक है, सौ क्वेश्चन रहेंगे और आप लोगों का जो अंक होगा वो जीरो पॉइंट सेवन फाइव अंक मिलेंगे, ठीक है, एक से थोड़ा कम, यानी कि पौना आप लोग कह सकते हैं, एक अंक होता है उसका पौना, ठीक है। तो आप लोग उसमें चालीस अंक पाने होंगे तभी आप लोग को पास माना जाएगा। तो ये रही कुछ बड़ी अपडेट जो कि आपको जानना जरूरी था। I hope आपको समझ में आ गया होगा। भी कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव कमेंट करके पूछ सकते हैं। किस यूनिवर्सिटी के छात्र कौन सी अपडेट चाहिए तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक भी है, उससे ज्वाइन भी हो सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।